दोक्टर सुनिल करपेजी के सानिध्य में साई बाबा की महिमा को आत्मसाथ कर आध्यात्मिक जीवन जीने की कला सीखें। साई साई तेरे चरणों में कोटी प्रणा साई तेरे चरणों में कोटी प्रणा साई प्रभो साई प्रभो शर्ण में ले लो साई प्रभो नमस्कार आप सबका साई वानी में स्वागत मेरे प्रियात्मन भारत के सभी साई के भग और हर दिन नित्यनियम से साई वानी सुनने वाले मेरे प्रभो आज साई वानी को प्रारंब करते हुए मुझे बड़ी खुशी है और मैं एक ऐसे मोड पे पहुच चुका हो जहां मुझे पुरे विश्व से लोग जुड रहे कुछ ऐसी बाते होती है कि जो बाते बहुत महतपुर्ण होती है साई बबा के जीवन में बहुत सारे लोग दान धर्म करते हैं और करना भी चाहिए लेकिन उसके लिए नम्रता होनी चाहिए और वो एक साध्य होनी चाहिए कि ना कि अहंकार होना चाहिए कहते हैं बहुत बार कि कभी-कभी ये हाथ से दान किया तो ये हाथ को पता नहीं होना चाहिए मैं ज्याना और क्रियास सिखाते समय बहुत खुश हूँ, बहुत आपसे जुड़ा हूँ, मेरे आपका रुधे का नाता हो चुका है और जब भी मैं कुछ कहता हूँ तो मुझे बड़ी खुशी हूँ कि जीवन में भहत सारी ऐसी चीजे हैं जिनको अप धन्यवाद देना चाहते हूँ जो भी हमें जीवन मिलाए वो किसी का है वो भगवान का है और हम आत्मा और प्रमात्मा की बाते जो करते हैं वो हमारे सरुधै से होने वाली बाते हैं इसलिए मैं भहत शांती के साथ आज कह हैं और साई बानिमा को अब से समझेए यह प्रयास क्यों है और इस प्रयास करने का मक्सद क्या है हैं पुरा विष्व आज एक दूसरे के साथ जैगर लाहरै आपस में बहुत सारे लोगों की समश़ाए हैं और उनको समश़्ा हवर्ण करने वाला उनकी समश़्ाव को वावा उनको अशिर्वात देते हैं और मारदर्शन करते हैं फिर भी हमें हमारे जीवन में कौन सी जीवन धारा अत्मसाथ करनी चाहिए इसके उपर मैं आज बोलने वाना हुआ है और वो जीवन धारा है एक से दस पॉइंट एक से दस चीजों में उनने उसको बाइफर्गेट किया है उसको अलग-अलग किया है और उसको आपको समझाना है सबसे पहली बात है कि हमेशा दान धर्म के प्रती अहंकार में मत रहो लाओत्सो के जीवन की कहानी है उनको ताववाद भी बोला जाता है कि को जब उनके पास से बहनी आया और उसमें 10,000 मोहराए दी तो लाओत्स혀 कुछ 19 मसे कुछ नेई ने है, शांत रहे लिए तो आदमी थोड़सा शाशंकित होगाए और बलाहत्ळ, ठन्य बादि महन्दने के बाद तो हम जरूर लेंगे लेकिन आप तू नहीं देगा तो धर्यवार तू व्यवार मत कर इसका कहना मुझे यह है कि साई के दर्वार में जब आप कुछ चीजे करते हो तह दिल से तो उसका कभी भी बड़े बड़े जाओ मत करो बाबा सब देखते हैं सब जानते हैं क्योंकि यह सब कुछ भगवान का तो है आप जड़ा सोचो ना ध्यान क्रिया में आप बैठते हो मैंने अभी जो शक्तिया आपको कही है और जो बाबा ने मुझे शक्तिया दिये मैं आपके साफ में साजा करता हूँ तो मकसद ही ही है, हमें जिन्दगी में क्या करना है, कैसे करना है और क्यों करना है इस विशयों को हमें एक साथ जोड़ना है और उसको हम कहते है हमारा जीवन का लक्ष गुरुनालक साहव बच्पन की कहानी है। जब छोटे थे तो उनके पिताजी बहुत परेशान होगे। क्योंकि गुरुनालक साहव हर दिन कुछ ना कुछ घर के फाइदेका नहीं लेकिन लोगों के फाइदेका काम करते थे। अ लग भी जहिए सब्सक्राइदेका ऴेटाब। याजिंगी पिताजी को का यहाधी कुछ परेशा जो घरा हامे लगोर मेरेशा जान की अरक सब्सक्राइब। जो प्रक्वाओ आ शिप्रों मेरे भाइफाँ ना कि उंझा झानों और झेए उसको वीपास्मे लगाओ। ना कि हडबड़ी करो मैं फिर से कहूंगा मेरे भाई बहन ये साइवानी आपको ग्यान देने के लिए आपके जिवन में बदलाव लाने के लिए और आपके जिवन में क्रांति लाने के लिए इसके लिए मैंने बहुत बड़ा प्लैटफॉर्म पूरे विश्व में और पूरे हिंदुस्तान में शुरू किया है साइवानी.org आप आज सबको में बिंती करना चाहूंगा www.saiwani.org इस वी कॉमर्स वेबसाइट से आप संपर कर सकते हो उसमें संपक नंबर है हमारे फोन नंबर्स दिये हुए क्योंकि मैं चाहता हूँ कोई न कोई कारे आप हाथ में ले गुरुनानक साहब का मैं आज इसलिए जिकर करना चाहता हूँ कि उनके जीवन में उन्होंने बहुत ऐसी कारे छोटे बन में की सब आपने घरवाले परेशान होते थे लेकिन वो दूसरों के बारे में सोचते थे जब जोटे ते तो उनके यह प्रयास थे आई जिवन में भी जो कहानिया है वही है ऐसी ही कानिया है कि बाबा ने अपना पूरा जीवन लोगों के लिए दिया ख़त कीरी कुछ पुछ भी नहीं, उनके साधे कपड़े आप देखते हो बाबा के कोई भी आप देखो चभी, कितनी साधगी है, कितनी एक दम सिंप्लिसिटी के साथ बाबा जी है, उन्होंने कभी वो द्वारका माई में रहे, कभी उन्होंने चाहुडी में रहे, कभी मज्जीद में रहे, क कभी बाइजा मा के घर है, बाइजा मा की सेवा करती थी, जब तक बाबा को खाना ने खिलाती थी, तक बाइजा मा कभी खाना भी ने खाती थी, इतने जोर से भग जोडे बाबा ने, और बाइजा मा को बाबा मा बोलते थे, और जब वो मा बोलते थे, तो उनके आखों में आ ... ज्ञान का दान, ねान का दान, विचानों का दान . यही दाना है जो आपके पास है , आजी भरके बाटो, ज्या रखना...... अगर आपके पास औरेजिनल है तो आपको वापत Mr. O happen. और 10 गुना मिले गा ... जब गुरुनानक साब गए एक बार बाजार में लाने के लिए पिता जी ने कुछ चन पैसे दिया और कहे जा बाजुवाले गाव से कुछ सामान खरीटिये ला गए गुरुनानक साब खुशी से आते समय उन्होंने कुछ कंबल लायते कुछ खाना लायता और उनको जंगल मे सब चाब बाबाजी मैंने कर दिया और यह सब को बाथ दिया और वियापने को बना भसना उंता वथ सकाची होता, गरामत बातना망ा, बाबा के पास आज भी आता है, शिरडी में बाबा बाटते हैं, हमारे भी सांस्तान में साहिवानी ट्रस्ट में जितना भी आता है, हम लोगों का कल्यान करते हैं, हमारा लक्षी है लोगों को आरोगे देना, शिक्षन देना, ज्यान देना, कोई मंदिर, बड़े-बड़े मं कि कुछ मैं नहीं किसी को नाम रखता हूँ लेकिन बाबा सेवा चाहते हैं आपको भी सेवा करनी पड़ेगी धरती मा की सेवा करने पड़ेगी गरीबों की सेवा करनी पड़ेगी शिक्षा के प्रती जाना पड़ेगा अपने हेल्थ के प्रती ध्यान देना पड़ेगा यही पंच्छी सुत्री है, अन्वस्र, शिक्षन, अरोग्या और निवारा, यहीं हमारा है भाईचारा, साई के दर्बार में आए है, साई से जुडेंगे, यहीं तो विचारे, फिर गुर्णारक साप के पिताजी ने छोड़ा कि यह धन्दा करने के तो लायक नहीं है, इसको हम क पंजामी में तेरा को कहते है, तुम्हारा, तेरा, तेरा ह, तुम्हारा, और तेरा के बाद कुछ नंबर ने काटा जितना था, तेरा सब तेरा, सब तेरा, मैं भी तेरा, तू भी तेरा, धन्ने भी तेरा, अनाज भी तेरा, सब कुछ तेरा, और बाट दिया, और फिर पित वहने दस गारा 11 साल की उम्र में नीम के पेड़ के निचे शिररी में जब वो बाबा आये तो बाबा ने जीवन में बदलाव लाया मेरे खुट के जीवन में इतना बड़ा बदलाव बाबा ने मुझे साक्षात करके दिया और मैं जिन्दिन लोगों के साथ जुड रहा हूँ उनके जीवन में चमतकार आया मैं आज सच कहता हूँ भाई और भेनो जब भी आपके सामने खड़ा रहता हूँ कुछ भी सोच के नहीं तो खड़ा रहता हूँ बोलता हूँ आजारों प्रोग्राम में जाता हूँ कर्म भूंई पर फल पाने के लिए सभी के लिए कर्म करना जरूरी है परमात्मा तो सिर्फ लकिरे देते है लेकिन लक्षिरों में रंग भरने का काम हमें ही करना पड़ता है यह गुरुनानक जी साहाब ने कहा है साई बाबा भी कहते है मैंने तेरे को जीवन दिया, तुझे कैसा जीना है जी ले, लेकिन याद रखना, तु दूसरों के लिए जीएगा, तो जीएगा, पुद के लिए जीएगा, तु नहीं जीपाएगा, बहुत मर्यादित समय तु जीपाएगा, लेकिन जब दूसरों के लिए जीएगा भाई, तो तेरा जीवन बदल जाएगा आज हमें यही सोचना है पुरे विश्व से मुझे कहना सब को अपील करनी है इसाई बाबा के जीवन में आपको जुड़ना है आपको खारे करना है अभी और यह कारे कौन सा है अपने ही परिवार में अपने ही परिसर में अपने ही सामराज जीवन अपने घर के बाजू में अपने जिले में अपने तालुका में अपने गाव में अपके शहर में अपने राज्य में अपने देश में और अपने विश्व में संसार को जीतने के लिए जीतने से पहले स्वयम को विकारं को अपने को विजय पाना है और यही हमारी आवशक्ता है साई बाबा कहते भई तेरा जियोन बदल जाएगा लेकिन तू विकारं को पहले जीत ले यही हमारा लक्ष है साई वानी के माध्यम से मैं तीम बातों पर आज बात करना चाहता हूँ और वो उनी के लिए है जो साईवानी नित्यनियम से सुन रहे जो साईवानी साई ध्यान कर रहे साई ध्यान करने वालों को मुझे प्रनाम करना है बहुत सारे लोग कम से कम आज मुझे इतनी खुशी है असी हजार के उपर एप में लोग जूढ चुखे 80,000 लोग पुरे भारत में मुझे बड़ी खुशी हो रहे आप आ रहे हो ना आपके जीवन में बदला हो रहे हैं यही मेरा जीवन का लक्षे आपके जीवन में करांती हो आप अपने सही मार्क पे जाओ जीवन में क्रांथी करो, बदलाओ करो और अपना कारे करते करते आगे बढ़ो भहत भहत अच्छा कारे आपको करना है इतना अच्छा कारे करना है कि उसमें कोई नाम ने, कोई दोहरा ने कोई विचार ने, कोई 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 डर ने सिर्फ कुछ कर गोजेरने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए साधन तो जूट जाएंगे संकल का धान चाहिए विस्तार से थोड़ा कहूँ रेवार की दीन तो मैं सायवानी की साही क्रिया साही धान बताने वाला हो पर आज मैं एक बात बहुत इंपोर्टन बहुत महट पुर्ण करना चाहता हूँ कुना में हमने जो साही बाबा का साही आंगन बनाया साही आंगन में कितने सारे लोग जुड़े लोग आते दर्शन करते बोटे सुभी जी हमारे जीवन में बदलाव करना है धान करना है मेडिटेशन करना है पर समझ में नहीं आता है मैं पहले कहना चाहता हूँ आपने कभी खेतिवारी करते होए देखे है किसी को जमीन को पहले बनाना पड़ता है और फिर जमीन में आप जो बोगे वो उग जाता है अपने को भी आपने जीवन की रोजी रोटी और कमानू की एक ध्यान की शक्ती है आप क्यों जोड रहा हूँ जो आप कारे करना चाहते हो उसको बाटो उस कारे को समझ लो साईवानी.com मतलब साईवानी.org आप जीवन में करांती ला रहे है आपको पता है साईवानी में सबसे पहला कारे आ रहा है अपना प्रोडक्ट दूसरा कारे आने वाला है आपकी सर्विस सेवा और किसरा कारे वालने आ लावा है अपनी कला को एक चांस एक संधी एक बहुत अच्छी उपलबधी मिलने वाली है और इसको आपको आगे लेके दाना है साईवानी.org से जुड़के एक organization बढ़ाना है जो सब की organization है मैंने तो सिब नीम लवाई है आकेला चला था लोग जुड़ते गया और आज कारवा बनता गया यह कारवा रुखने वाला नहीं है इसलिए मैं कहता हूँ यदि लोग भगवान दोरा दी गई दौलत का प्रयोग सिर्फ फुद के लिए मतलब करेंगे हजाने में रखेंगे तो उसका वो शोव की तरह बन जाएगी लेकिन यदि वो दूसरों के साथ बातने का निम्मे लेते है तो वो पवित्र भोजन बन जाता है हमें बताना पड़ेगा अपना जीवन बहुत सुन्दर जीवन है अब क्यों इसको नरग बना रहे हो सुन्दरता के साथ जीओगे तो आगे बढ़ोगे भाई और भेनो यही तो जीवन की धारा है आज आप समझ रहे हो मैं क्यों बोल रहा हूँ यह सब कहानिया क्यों मैं आपको सबको सजग कर रहा हूँ जो भी करना चाहते हो करो बट सजगता के साथ करो जब आपको सजगता आएगी आपको किसी बात का डर नहीं है और काम, क्रोध, मेद, मसर, लोब, अहंकार को भगाना है जिन्दगी से योगासन करना है आप कहोगे सुमिल जी आप हमें एक-एक चीज़ समझा रहे हो और बहुत सारी चीज़े हम कर नहीं पा रहे है हम पहले साईवानी मैं पहले कहूँँगा ये क्रम है, ये दस क्रम ले लो जीवन बदर जाएगा ये नारा मेंने दिया है सोदेशी का ये नारा मेंने दिया है भारत भूमी का विकास करने का ये नारा मेंने दिया है साई के आशिरवात का और ये नारा मेंने दिया है जीवन में बदलाव आने का यह जीवन में बदलाव जुरूर आएगा अगर बदलाव लाना चाहते हो तो शांती के साथ क्याम करना सीखो मुझे आप पहले वचन दे दो आच सबसे पहला वचन कभीर महाराज के बारे में मैं कहना चाहता हूँ कभीर ने अपने पूरे जीवन में क्या काम किया तोपी बुनने का काम किया क्योंकि उन्होंने कहा था मैं मर जाओंगा तो मेरी कबर में मेरे ये तोपी बुनने का पैसा लगा देना सच्छाई के साथ उन्होंने काम किया जो भी किया, लोगों को सेवा की, लोगों से पैसा नहीं कमा है, हम भी ये साहिवानी का कारे हमें हमारे लिए नहीं कर रहे हैं, मैंने पहले ही कहा है, मेरे व्यापार मैं हाईकोर्ट में वतालत करता हूँ, मैं हजार लोगों से मिलता हूँ, बट मैं जब साहिवानी करने काम है काई प्रोडक्ट उसमें रहने वाला है आप को भाइदा ना मुझे उसमें कोई नीजी मेरा कोई उसमें इंट्रेस्ट या कोई मुझे बहुत कुछ बढ़ा करने के लिए नहीं आप लोगों को मुझे बढ़ा करने के लिए मैंने व्यास पीट दिया है। या अध्यत्मिक तोर पर तो चलेगा। अभी कुछ दिनों के बाद जो लाईव प्रोग्राम जो होंगे, वो सब आप सुनोंगे हजारों करोडों लोगों में मैं जा रहा हूँ, बीच बीच में लोगों से जाके मैं जूड़ रहा हूँ, फिर से कहना चाहता हूँ, आपको सब को शान्ती के साथ कारे करना पड़ेगा। ये कारे को आपको मद्दे नजर रखते हुए कारों के साथ जूड़ना पड़ेगा। और ये ही कला आप सब की जीवन पर बदलने की कला है, ये सब कला आपने लक्ष को पाने की कला है, इसके लिए मैंने आज बहुत नमरता के साथ कहा है, कबीर महराज का ये दोहा मैं आपके समने समने बोलना चाहता हूँ, इसको आप ठीक से समझी लिए क्योंकि ये बहुत महतपूर्ण है जीवन के लिए और क्या है इसका संदेशा ये संदेशा है अपने जीवन में साई बाबा ने कहा है सबका मालिक एक श्रद्धा और सबूरित प्रारम्म करो और जारी रखो और साई वानि और साई ज्यान यही तो पूरा लक्ष है यही तो जीवन है और यही तो क्रांती है यह क्रांती को मैं कहना चाहता हूँ और इस क्रांती के लिए मैं आप सबको एक ऐलान करना चाहता हूँ कि आज आप हमसे जुड़े और अपने जीवन में बदलाव आए अप आए हमसे जुड़े मैं फिर से बिंती करना चाहूँगा 9604-191919 9604-050607 दोनों नंबर से आप संपर करें हमसे जुड़े आपकी समश्या है हमें भेजे हमें फोन करके आपकी समश्या है बताए जब तक हम आपके शहर में नहीं आते तब तक आप वही रहे के अपने जीवन में कारे करें और श्रीडि में गुरुपूर्णिमा के दिन हम एक बहुत बड़ा हमारा एक जो भी विचारधारा के साथ जो लूग जुड़ रहे हैं इनको मैं सबके लिए प्रोग्राम एक साई बाबा का एक दिन का हम साई वानी का कारे करें कर रहे हैं सबको आना है लेकिन मैं फिर से कहना चाहता हूँ आओ जुड़ो और अपना कारे शुरू करो इसी को हम कहते है जीवन का लक्ष होना चाहिए साई वानी सुनना और जीवन में बदलाव लाना यही मैं कहना चाहता हूँ प्रनाम